बेटा ये जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा एरर ऑफ पोस्टिंग का है। लास्ट क्लास में जो हम लोगों ने पढ़ा था वो एरर ऑफ रिकॉर्डिंग था। अब एरर ऑफ पोस्टिंग और एरर ऑफ रिकॉर्डिंग में डिफरेंस क्या है? तो एरर ऑफ रिकॉर्डिंग का मतलब होता है जब ट्रांजैक्शन आप फर्स्ट टाइम रिकॉर्ड कर रहे थे, मान लीजिए वो Journal एंट्री के दौरान आप रिकॉर्ड कर रहे होंगे, वहाँ पे आपने कोई एरर कर दिया था, कोई ऐसी गलती जैसे आपने कुछ एग्जाम्पल देखे थे पिछली क्लास में। और ये एरर ऑफ पोस्टिंग का मतलब है कि Journal एंट्री आपका सही था, लेकिन जर्नल से जब आप लेजर में ट्रांसफ़र कर रहे थे, इसको लेजर में लिख रहे थे, तो वहाँ पे आपसे गलती हो गई। तो ऐसी गलतियाँ जहाँ पे जर्नल के बाद आपको मालूम चल जाए, जब जर्नल से आप लेजर में ट्रांसफ़र कर रहे हैं तब वो गलती हो, तो उसको कैसे रेक्टिफाई करेंगे, तो वो हम इस क्वेश्चन में सीखेंगे। तो इस टॉपिक से आपको ये समझ में आएगा कि अभी हमने एक, कई टाइप के एरर्स होते हैं, तो साथ साथ में डिस्कस करते चलेंगे। पहला वाला कौन सा एरर था जो हमने पढ़ा था, एरर ऑफ रिकॉर्डिंग। तो वहाँ पे हर क्वेश्चन में आपने देखा होगा रिकॉर्डेड एज, रिकॉर्डेड एज करके लिखा हुआ था। यहाँ पे ज़्यादातर क्वेश्चन में लिखा रहेगा पोस्टेड वर्ड वाला। तो ये एरर ऑफ पोस्टिंग है, और भी टाइप के होंगे तो क्वेश्चन करते करते हम लोग डिस्कस कर लेंगे। फर्स्ट लिखा हुआ बेटा credit sale of rupees seventy five hundred to Kishan. हमने सामान बेचा है सेवेंटी फाइव हंड्रेड किसको बेटा, Kishan को, was posted to Krishan account. अब Journal एंट्री आपको कर, करी आपने Kishan वाली और लेकिन जाके लिख दिया किसके अकाउंट में जाकर, Krishan के अकाउंट। ये आपके लिए एरर हो गया। लेकिन इसको भी रेक्टिफाई करने का तरीका यही है, पोस्टिंग एरर हो उसे भी चेक करने का जो क्या एरर हुआ है उसको चेक करने का तरीका वही है कि पहले आप इसका करेक्ट एंट्री, फिर रॉन्ग एंट्री, फिर रेक्टिफाइंग वगैरह करेंगे हम लोग। समझ में आई बात? तो पहले क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। क्वेश्चन की लाइन आप नोट कर लीजिए, was posted to Krishan account. ठीक है जी, ध्यान से समझेंगे। इसमें जो वर्ड आपको बोला है उन्होंने क्या बताया आपको, पोस्टेड। कह रहे कि जो सामान हमने सेल किया था Kishan को, ये सामान तो सही सेल हुआ है, लेकिन जब हम लेजर अकाउंट बना रहे थे, पोस्टेड मतलब जब हम लेजर में जर्नल से जब लेजर में ट्रांसफ़र करते हैं ना, उसको हम लोग क्या कहते हैं, पोस्टिंग कहते हैं। तो पोस्टेड में हमने क्या करा कि लिखना चाहिए था मुझे किसके अकाउंट में जाके, और लिख किस में दिया जाके मैंने, Krishan. तो अगर मैं इससे आपसे बोलूं कि भाई इसकी ना करेक्ट एंट्री बताओ, बता सकते हैं क्या आप? बोलो बेटा बताइए क्या करेक्ट एंट्री रही होगी इसकी। Krishan या sorry Kishan, Kishan debit to sales account, ये इसकी करेक्ट एंट्री है बेटा। अमाउंट बोलो तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड, यही है ना करेक्ट एंट्री।
समझ में आ रही बात? अच्छा, मैं अगर आपको इसको थोड़ा और डिटेल में समझाऊं तो मैं ये समझाऊंगा कि इसका अगर लेजर बनाया जाए तो इसका लेजर एक किसका बनता बेटा, एक, और दूसरा किसका बनता, दो अलग अलग अकाउंट बनते। लेकिन इसके हिसाब से क्या हुआ कि आपने Kishan का अकाउंट बनाया ही नहीं, किसका बना दिया, कृष्ण का। तो इस एक तरीके से आप ये समझ लीजिए कि इस नालायक अकाउंटेंट ने ये समझ के एंट्री कर, इस सब, इसको ना इस टाइप से कर दिया होगा बेटा, Krishan debit to sales account कितना बच्चे, 7500। बिल्कुल इत्मीनान से यहाँ पे ध्यान से सुनेंगे। मैंने आपसे कहा कि अगर वो करेक्ट एंट्री करा है उसने, तो उसने Kishan टू सेल्स किया, उसको लेजर भी किसका बनाना चाहिए था, बोलो, Kishan और सेल्स का। लेकिन उसने लेजर किसका बनाया, कृष्ण और सेल्स का। इसका मतलब उसके हिसाब से एंट्री क्या बनी होगी, जिसने कृष्ण का अकाउंट बनाया, कृष्ण के अकाउंट में लिखा, उसके हिसाब से रॉन्ग एंट्री क्या हुई होगी बेटा, कृष्ण डेबिट टू सेल्स हुआ होगा। बात समझ में आ रही है? अब अगर मैं उसको बोलूं कि भाई आपको रेक्टिफाई करना है, आप इसको रेक्टिफाई कर लीजिए, तो कैसे रेक्टिफाई होगा जी बताइए। पहला स्टेप क्या होता है हमारा, पहले हम किसको किससे मैच करेंगे, डेबिट को डेबिट से मैच करेंगे। क्या ये डेबिट को डेबिट से मैच करने पे आपको सेम दिख रहा है? क्या ये मिस्टेक है इसमें? क्या थोड़ा बहुत सही है या पूरा ही गलत है? नेम गलत होना मतलब पूरा ही गलत हो गया। नेम गलत है इसका मतलब पूरा ही गलत है। तो ये जो कृष्ण लिखा हुआ बेटा ये पूरा गलत है, इसे हटाने के लिए क्या करेंगे आप बोलो? डेबिट में अगर कुछ गलत लिखा हुआ है उसे सही करना हो तो क्या लिखते हैं, क्रेडिट करते हैं। याद है ना, मैंने ये भी बताया था कि अगर डेबिट में ज़्यादा लिखा हो कम करना है तो क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। डेबिट में कम लिखा हुआ है और डेबिट में ही बढ़ाना है मुझे तो क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। क्रेडिट में कम लिखा हुआ है और क्रेडिट में ही इंक्रीज करना है तो क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। क्लियर है? तो यहाँ पे Kishan जो है वो रॉन्ग है, इसे हटाना है बेटा, तो कृष्ण को हमें क्या करना पड़ेगा, क्रेडिट करना पड़ेगा। कृष्ण को हमने क्रेडिट किया टोटल वैल्यू 7500 से। अब इसे हटाने का मकसद ये था कि यहाँ पे मुझे ये नहीं चाहिए था, मुझे क्या चाहिए था, Kishan. तो इसको लाने के लिए मुझे लिखना पड़ेगा बेटा, मुझे Kishan यहाँ पे लिखना पड़ेगा कितना सर, 7500। लेकिन अभी हमने किसको किससे मैच किया सर, डेबिट को डेबिट से।
अब आपको क्रेडिट को क्रेडिट से मैच कर लेना है, अगर सेम है तो उसमें कुछ भी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सेल्स इसने भी सही लिखा है और होना भी ऐसे ही चाहिए था, दोनों ही सेम है तो इसमें छेड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्लियर है? तो ये आपकी रेक्टिफाइंग एंट्री होगी। एग्जाम में एक्चुअल में आपको सिर्फ रेक्टिफाइंग एंट्री करनी होती है, लेकिन यहाँ तक पहुँचने के लिए आपको करेक्ट और रॉन्ग से भी गुजरना पड़ता है। समझ में आई बात? तो फटाफट इसे नोट कर लीजिए। देखिए बेटा सेकंड क्वेश्चन <clears throat> जी,
वहाँ पे सेल्स में लिखा
कहाँ पे बच्चे? यहाँ पे। अच्छा सेल्स, आपका ये सेल्स क्रेडिट का कितना लिखा हुआ है, यहाँ भी कितना लिखा हुआ है, क्या दोनों सेम है? कुछ गलत है? तो जब गलत नहीं है तो उसे फिर से लिखने की क्या ज़रूरत है? गलत होता तब ना लिखते हम रेक्टिफाइंग में। आइए next, cash sales of rupees 7,000 to Meenu was posted to the credit of Meena. कह रहे जी सेल हमने किया था किसको? Meenu को। कैसे सेल किया था आपने? कैश में सेल किया था। अच्छा जी, कैश में अगर सेल करते हैं Meenu को तो इसका करेक्ट एंट्री आपको पता है क्या? बताइए बेटा क्या एंट्री होती है, करेक्ट एंट्री बोलिए।
Cash account debit
क्या होता है जी? Cash account debit to sales account.
To me.
बताओ आपको करेक्ट एंट्री याद नहीं। Cash account debit to sales account, इसमें पर्सन का नेम नहीं आता है। जब कैश में सेल कर रहे हैं नॉर्मल कैश टू सेल्स की एंट्री होती है। ये करेक्ट एंट्री था। और कितने का वैल्यू आपका सेल वैल्यू है बेटा? 7,000। अब इसमें आइए बच्चे रॉन्ग एंट्री पे, आप ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन को, उसके बाद समझिएगा। लिखा हुआ है बेटा posted to the credit of Meena. वो कह रहे हैं कि Meena का जब अकाउंट बना रहे थे तो उसके क्रेडिट साइड जाकर लिख दिया हमने। ये जो क्वेश्चन है ना दो तरीके से होता है, एक तो ये Journal एंट्री से मैं सिखा रहा हूँ, एक और तरीका होता है उसको मैं बाद में डिस्कस कर लूँगा। पहले आपको जो बेसिक जो आपने लास्ट क्लास में पढ़ा था उसके हिसाब से चलते हैं। इन्होंने बोला कि posted to the credit of Meena, मतलब इनके हिसाब से इन्होंने Meena को क्रेडिट कर दिया। भाई Meena को क्रेडिट किया होगा तभी तो Meena के अकाउंट में क्रेडिट साइड जाके लिख रहे हैं। क्या लिखा हुआ है बेटा? Posted to the credit of Meena. Clear है या इसमें डाउट है? इसने क्रेडिट बोल दिया आपको डेबिट समझ में आ रहा है। क्या लिखा हुआ है ये? किसको क्रेडिट करने बोला? तो मैंने Meena को क्रेडिट कर दिया। अब बच्चे यहाँ पे एंट्री में क्या हुआ था? कैश में सेल हुआ था। इसने बोला एरर सिर्फ ये है कि Meena को क्रेडिट किया है, कैश बिल्कुल सही है अपनी जगह पे, कैश में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो जो आप लोग गलती से एंट्री बता रहे थे ना, वही वाला इन्होंने भी किया।
कैश में सेल किया था तो कैश टू सेल्स लिखना था इनको। एक्चुअल में इन्होंने किस हिसाब से हिसाब किताब करा है? कैश टू Meena के हिसाब से। बताइए, बात समझ में आ गई आपको? वापस से आइए बेटा, एक बात और बेसिक समझिएगा कि कहीं पे भी अगर कोई ऐसे ट्रांजैक्शन हो जहाँ पे पोस्टिंग एरर होता है तो उस पोस्टिंग एरर में जो सब्सिडरी बुक से रिलेटेड बात होती है ना, वो करेक्ट रहती है जनरली। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे आपने Credit sale की बात करी तो Credit sale के लिए एक सब्सिडरी बुक्स बनाते थे जिसका नाम था सेल्स बुक। तो सेल्स मतलब अपनी जगह बिल्कुल सही रिकॉर्ड है, जो गलती हुई है किसमें हुई है? सिर्फ Krishan में हुई है। तो यहाँ पे सेल्स को मैंने कुछ नहीं करा था, सेल्स सही था। इस क्वेश्चन में कैश में सेल हुआ, कैश सेल्स कौन सी बुक में लिखा होता है बेटा? कैश बुक में, यानी कैश की एंट्री बिल्कुल सही लिखाई होगी। जो एरर आया होगा किसमें आया? वो पोस्टेड में, किसके पोस्ट करने में? Meena में। तो यहाँ पे Meena में एरर है सर, मतलब जो सब्सिडरी बुक्स वाला पार्ट है वो बिल्कुल सही होता है एक पार्ट में, पोस्टेड में एक पार्ट तो आपका सही दिख रहा है। तो cash account debit to Meena. अगर आपको और दिक्कत आए तो आप यहाँ पे समझिए, पहले करेक्ट एंट्री क्या कर रहे हैं बेटा, cash sales of rupees seven thousand to Meena. तो आप इसको पहले करेक्ट समझिए। करेक्ट क्या था, कैश में अगर सेल Meenu को करेंगे तो Meenu उसमें से कोई मायने नहीं रखता, आपको ना कैश में ही लिखना है। यहाँ पे कैश की एंट्री करी, cash sales of seven hundred seven thousand to Meenu, तो पहले करेक्ट एंट्री कर दी हमने। फिर जो क्वेश्चन बोलेगा उसके हिसाब से चलेंगे। क्वेश्चन ने बोला posted to the credit of Meena, Meena के साइड, Meena को हमने क्रेडिट कर दिया, Meena के अकाउंट में क्रेडिट साइड लिखा, तो Meena के अकाउंट में क्रेडिट लिखा, इसका मतलब है कि उसके हिसाब से आपने Meena को क्रेडिट कर दिया, तो हमने यहाँ पे Meena को क्रेडिट कर दिया। सर ये कैश कहाँ आया? इसने ये तो नहीं बोला कि कैश डेबिट हुआ। कैश हमारी अजम्पशन है कि उसने सब बताया, जबकि Meena में गलती हुई है तो कैश तो बिल्कुल सही होगा। जो एरर बता रहा है वो उतना एरर है, बाकी चीजें आप ये मान के चलते हैं कि हमेशा सही लिखा गया है। तो अब आइए आगे इसको मैच करते हैं बेटा, डेबिट और क्रेडिट से मैच कर लेते हैं। बताइए बेटा, इस डेबिट को अगर आप डेबिट से मैच करोगे तो दोनों मैच हो रहा है क्या? देखो नेम भी सेम, अमाउंट भी करेक्ट है बिल्कुल। इसको रेक्टिफाई करने की जरूरत है क्या? नहीं। अब आइए जी, डेबिट को डेबिट से मैच कर लिया, अब किसको करें बेटा? क्रेडिट को क्रेडिट से। इसमें कुछ एरर दिख रहा है आपको? इधर ध्यान दो, एरर है क्या? एरर दिख रहा है आपको? Meena या सेल्स गलत है? Meena गलत है यहाँ पे, ये नहीं होना चाहिए था। इसे हटा के यहाँ पे क्या लिखना है अपने को? सेल्स लिखना है। तो बताओ इसे हटाने के लिए जो रेक्टिफाइंग एंट्री आप करेंगे, Meena को हटाना है, क्रेडिट में से हटाना है, तो एक बार और क्रेडिट कर दें। मैं क्रेडिट में से हटाना हो तो क्या करना पड़ता है? डेबिट करना पड़ता है। तो बच्चे यहाँ पे Meenu, Meenu था Meena था?
Meena.
Meena, ठीक है। Meena को हमने क्या करा जी, डेबिट कर दिया।
Sir Meenu है। पर रॉन्ग वाले तो Meena है ना।
सर उधर तो रेक्टिफाई सही करके तो Meenu लिखना है ना।
बच्चे एक मिनट सुनो, नहीं नहीं मैं आपकी बात को समझ गया क्या क्या आप यहाँ सही करते करते यहाँ पहुँच गई, यही ना, आप यहाँ चेक कर रही थी और सीधा यहाँ पहुँच गए आप। ऐसा पाप मत करा करो, समझ गए, किसी का पास्ट में नहीं जाना चाहिए। आप यहाँ पे देखिए ना, पहले तो cash sales of rupees seven hundred to Meenu, क्या Meenu का नेम भी आएगा कैश सेल्स में? तो Meenu से हमें कोई मतलब ही नहीं, हमें तो कैश टू सेल्स लिखना था, हमने गलती से क्या लिख दिया, Meena लिख दिया। एक तो नाम नहीं लिखना था, लिख भी दिया तो किसी और का लिख दिया। तो Meena को हमने यहाँ से हटाना है बेटा, डेबिट करना है सेवन थाउजेंड से। अब Meena को हटाने के बाद यहाँ पे मेरे को क्या चाहिए, सेल्स चाहिए। आप यहाँ मत देखिएगा, आप जिसको कंपेयर कर रहे हो उसी पे ध्यान दीजिए। यहाँ पे लिखेंगे बेटा टू Sales Account, कितनी वैल्यू लिख देंगे बच्चे, सेवन थाउजेंड। ये आपकी रेक्टिफाइंग एंट्री होगी, नोट कर लीजिए बेटा। अब थोड़ा इसको मैं एक्सप्लेन कर दूँ कि जो एरर की बात हो रही है, पोस्टिंग एरर क्या होता है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। जैसे बेटा cash sales of rupees seven thousand to Meenu was posted to the credit of Meena. आप पूरा क्वेश्चन मत पढ़िए, आप सिर्फ यहाँ तक पढ़ने की कोशिश कीजिए, सिर्फ यहाँ तक। Cash sale of seven thousand to Meenu, इसके हिसाब से क्या एंट्री हुई होगी बेटा, कैश अकाउंट डेबिट टू। चलो जी, आपको पता नहीं याद है कि नहीं, मैं याद दिलाता हूँ कैश का अकाउंट और सेल्स का अकाउंट कैसे बनाया जाता है। ये ऐसे बनना चाहिए था, कैश अकाउंट डेबिट, ये डेबिट साइड है, ये क्रेडिट साइड, और होना चाहिए था ये Sales Account, इस तरीके से। ये डेबिट साइड होता है बेटा और ये तो कैश अकाउंट के डेबिट साइड जाकर, कौन से साइड जाकर, कैश अकाउंट के डेबिट साइड जाकर क्या लिखना है, तो इस साइड जाके हमें लिखना चाहिए था सेल्स कितना बेटा, और Sales Account के क्रेडिट साइड जाएंगे,
Credit debit sales seven cash
Sales Account के क्रेडिट साइड जाएंगे, क्या लिखेंगे, बाई बाई कैश।
by cash cash seven
ये ऐसा करना चाहिए था। अब अकाउंटेंट नालायक था, उसने क्या करा, सेल्स का तो हिसाब ही नहीं बनाया, उसने जाके जो कि सेल्स के क्रेडिट में लिखना था उसको जाके उसने कहाँ लिख दिया बेटा, उसने लिख दिया जी Meena के अकाउंट में क्रेडिट साइड, और Meena के अकाउंट में जाके क्या लिखा होगा उसने, कैश सेवन थाउजेंड, ऐसे लिख दिया उसने। ये होना तो ये दोनों चाहिए था, उसने ये ना करके ये कर दिया। तो अब आपको इसके अकाउंट को ख़त्म करना पड़ेगा और कौन सा अकाउंट बनाना पड़ेगा। अगर किसी ने ये बना दिया तो आप उसे बोलोगे ना भाई साहब आपने गलत बना दिया, ये तो बनना ही नहीं था, आपको ये बनाना है, तो आपको सेल्स का अकाउंट तो बनाना पड़ेगा। और ये जो Meena का है, Meena में गलत हुआ है, गलत को आप ऐसे काट नहीं सकते accounts में, ये क्रेडिट साइड था तो इसके जाके किधर लिखना पड़ेगा आपको, डेबिट साइड जाकर आपको लिखना पड़ेगा।
ठीक है, समझ में आ रही बात बेटा? तो इस वजह से हम ना इस तरीके, या तो ये गलती तो इस टाइप से हुई है, लेकिन हम रेक्टिफाई कैसे कर रहे हैं, Journal entry को समझ के भी हम कर सकते हैं उसको रेक्टिफाई। क्लियर? तो इतना आपको कॉम्प्लिकेटेड नहीं करता हूँ मैं, सिंपल सी बात कहता हूँ, क्वेश्चन से जितना समझ में आया उसको स्टेप बाय स्टेप लिखते जाइए, रॉन्ग को और राइट को, ये दो चीज़ें तो आपको ज़रूर लिखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ध्यान से देखिए बेटा क्वेश्चन को। Amount of 1500 withdrawn from bank, bank से विड्रॉ किया गया है। किसने विड्रॉ किया? proprietor ने। बेटा किस लिए विड्रॉ किया? पर्सनल यूज़ के लिए विड्रॉ किया है। आप इसकी करेक्ट एंट्री बताओ बेटा, पहले तो खुद करेक्ट एंट्री आप इसका खुद से कर लीजिए बच्चे, करेक्ट एंट्री कर लीजिए, फिर मैं बात करता हूँ। अगर पर्सनल यूज़ के लिए ऑनर ने बिजनेस से पैसे निकाले हैं तो पर्सनल यूज़ करने को कहते हैं ड्राइंग्स। तो Journal entry बताइए क्या होता है बेटा इसमें? Drawings account debit to, क्योंकि bank से निकाला है तो bank आपका कम हो गया जी, ये एसेट्स आपका कम हो गया, और ड्राइंग आपके लिए डेबिट हो जाता है। कितनी वैल्यू विड्रॉ करी आपने? 1500 सर। बताइए ये बात समझ में आ गई? अरे सर 1500 ही लिख रहा हूँ सर, 1500 विड्रॉ किया। क्लियर है ये बात? अब क्वेश्चन की दूसरी तरफ चलिए आगे बढ़ते, क्या लिखा हुआ है बेटा? Was debited to purchase account. Debit किसको कर दिया? तो रॉन्ग एंट्री लिखने की कोशिश करो आप खुद से, तो लिखो बेटा, खुद से जरूर लिखो, यहां मत देखो, आप लिखो पहले, आप खुद से लिखिए, रॉन्ग एंट्री खुद से डालिए, यहाँ पे क्या बनेगी। क्वेश्चन ने बताया आपको, चीख चीख कर बोल रहे हैं debited to purchases account, debited to purchases account, तो क्या करे, परचेज को क्रेडिट कर दे? तो क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि उन्होंने ड्राइंग नहीं लिखा, गलती से उसकी जगह पे क्या लिख दिया जाकर, Purchases Account डेबिट कर दिया। बाकी चीजें तो सही करी होंगी ना, या वो भी गलत है? बाकी चीजें क्या हैं
Bank to bank.
बताइए बेटा, इतनी बात समझ में आ गई आपको? सर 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 इधर सर, यहां तक समझ में आया? Purchases Account डेबिट टू में बोलो बेटा, टू bank account लिखना पड़ेगा। कितना बेटा? 1500। अब बताइए इसके आप खुद से रेक्टिफाई करने की कोशिश करिए तो जरा, आप डेबिट को डेबिट से मैच कीजिए, खुद से कीजिए इसको जरा, डेबिट को डेबिट से मैच कीजिए, बहुत आसान होता है बेटा, ये मैं बहुत स्लो कर रहा हूँ। डेबिट को डेबिट से मैच कीजिए, चलिए डेबिट को डेबिट से मैच कर लीजिए बेटा। मुझे यहाँ पे दिख रहा है परचेजेस, ये जो है ना रॉन्ग में ये एरर है, इसको मुझे हटाना है, पूरा हटाना है। अब डेबिट में से किसी चीज़ को हटाना कहाँ लिखते हैं, बोल दो सर, क्रेडिट में लिखते हैं। तो यहाँ लिख देंगे सर Purchases Account. क्या ये सही है?
Yes sir.
Purchases Account हमने लिख दिया जी। अब परचेजेस को हटाने का मकसद क्या था, क्योंकि ये मैच नहीं हो रहा था किससे, इसकी जगह क्या होता, इसकी जगह ड्राइंग होता तो सब कुछ अच्छा होता।
Right. Right.
क्या बात है सर। लीजिए बेटा, अभी हमने किसको किससे मैच किया है, अभी किसको करें, क्रेडिट को क्रेडिट से मैच करेंगे।
Credit.
देखो मैच हो रहा है क्या, नेम भी से bank अकाउंट दोनों हैं, फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टीन हंड्रेड भी सही है।
Yes sir.
क्लियर है, समझ में आया है थोड़ा बहुत? चलो एक और एग्जांपल लेते हैं ज़रा इसी में। जी बच्चे, credit sale of old furniture, कह रहे एक old furniture हमने सेल किया है बेटा, किसको सेल किया था, Mohan को। कितने का सेल किया था, सेवनटीन हंड्रेड का, और लिख दिया सेवेंटी वन हंड्रेड। ये अलग बात है, पहले आप करेक्ट एंट्री करने की कोशिश कीजिए, क्या आपसे करेक्ट हो जाएगा। आप पूरा मत पढ़िए क्वेश्चन को, पहले आप देखिए कि क्या आपसे करेक्ट बन रहा है, बनाइए खुद से करेक्ट, बताइए क्या होगा बेटा। फर्नीचर आप सेल कर रहे हैं Mohan को, क्रेडिट पे सेल किया है, तो ऑब्वियस सी बात इसमें Mohan तो आएगा ही, क्योंकि क्रेडिट पे सेल हुआ है। Mohan हमारे लिए एसेट से डेटर बन जाता है, तो हम यहाँ पे डेबिट में लिखेंगे बच्चे Mohan, Mohan debit to furniture account. Sale नहीं, सेल्स तब लिखते हैं जब गुड्स को बेच रहे होते आप। क्या ये गुड्स है old furniture आपके लिए, तो आप यहाँ पे फर्नीचर लिखेंगे, फर्नीचर जाएगा आपका फर्नीचर अकाउंट, और वैल्यू है बेटा सेवनटीन हंड्रेड। ये आपकी करेक्ट एंट्री हो गई। अब आइए बच्चे रॉन्ग एंट्री पे। रॉन्ग एंट्री में ये कह रहे हैं कि पोस्टिंग का एरर है, लेकिन अमाउंट गलत लिख दिया दोनों में। सर दोनों में कहाँ लिखा इन्होंने, ऐसा बोला तो नहीं दोनों में। बेटा ये सब्सिडरी बुक्स तो है नहीं, क्या ये फर्नीचर सब्सिडरी बुक्स में आता है? क्या Mohan आता है सब्सिडरी बुक्स में? इसका मतलब ये एरर कहाँ पे है, दोनों अकाउंट में ही ये गलती है। जब Mohan का लेजर बनाया वहां पे जाके सेवेंटी वन हंड्रेड लिख दिया, जब फर्नीचर का लेजर बना रहे थे वहां पे भी जाके कितना लिख दिया, सेवेंटी वन हंड्रेड। अगर वो गलत करा है तो उसके लिए एंट्री बना के दिखाओ तो गलत वाली क्या बनेगी आपकी, सेवनटीन हंड्रेड की जगह वो सेवेंटी वन लिख देते हैं, क्या होगा रॉन्ग एंट्री बनाओ तो ज़रा बेटा, तो एंट्री तो सेम होगा ना, बस अमाउंट ही तो चेंज है। चलो इतना करके दिखाओ, बस मुश्किल सवाल आप ही को दे देता हूँ करने के लिए मैं।
ये आ गया बेटा 7100 वाली कहानी। जी सर बता बेटा, इसकी एंट्री बता डेबिट वाली। बेटा Mohan है ना यहाँ पे, मैंने Mohan को Mohan से मैच करने बोला ना, तो फर्नीचर क्यों बोल रहे हैं? पहले Mohan को तो सही कर। बोलो। अरे मो-, इसमें क्या एरर दिख रहा है Mohan में? तेज बोलो, तेज बोलो बेटा। एंट्री, ये, ये भी Mohan है डेबिट में, ये भी Mohan है डेबिट में, गलत दिख रहा है आपको ये। अमाउंट गलत है, एंट्री नहीं अमाउंट गलत है। क्या गलत है इसमें? कि, कितना गलत है? ऐसे नहीं आएगा, लिख के आंसर आएगा। ये सोच रहे हो तो उससे थोड़े ना आ जाएगा। लिखो फटाफट। कर लिया सर? 54, तो ये ज़्यादा है या कम है? 54 कैसे सही होगा? डेबिट में ज़्यादा हो तो सही करने का क्या तरीका है? क्रेडिट कर दो। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन को नोट करें, फटाफट करो इसे। Point question, credit sale of old furniture to Baburam for rupees 1700,
Sir thirty three hundred.
Three thousand.
नहीं नहीं थ्री थाउजेंड।
3000 was, thank you बेटा, posted, was credited to sales account.
जी। तो क्रेडिट में टू सेल्स है ना, अब ये टू सेल्स को अगर हटाना हो तो हम टू सेल्स को क्या करेंगे बच्चे, क्रेडिट से हटाना है तो डेबिट करना पड़ेगा। और यहाँ पे देखो जो मिस्टेक होता है जब आप खुद से प्रैक्टिस करते हो तो मिस्टेक क्या होता है, आपको लगता है क्रेडिट टू सेल्स, तो सर सेल्स तो लिख दिया, डेबिट में क्या हुआ होगा, तो जो एरर बता रहे वो तो एरर है, बाकी चीज़ें बिल्कुल सही है, तो बाकी चीज़ों को वैसे ही लिखा करें आप। तो यहाँ पे सेल्स को क्रेडिट कर दिया था हमने, अब जब डेबिट को डेबिट से मैच करा बिल्कुल सेम था, अमाउंट भी नेम भी, और क्रेडिट को जब क्रेडिट से मैच कर रहे हैं तो अमाउंट तो सेम है लेकिन नेम ही गलत है, नेम गलत होना मतलब पूरा ही गलत हो गया। तो आपको सेल्स को यहाँ से हटाना है और सेल्स क्रेडिट में था, इसको ख़त्म करना है आपको, 3000 से डेबिट कर देंगे। ये जैसे ही डेबिट होगा तो इसकी जगह पे मुझे क्या चाहिए होगा बेटा, तो furniture लिख देंगे। यहाँ पे लिखेंगे बेटा furniture Account, कितना लिख देंगे, 3000। समझ में आ गई बात, कौन सा वाला था ये। अब आइए जी 6 करेंगे हम लोग, 6 जी 6, Cheque of rupees 1280, एक चेक 1280 रुपये का हमें मिला है बेटा किससे, Farid से, वॉज डिसऑनर। अब ये डिसऑनर कब हुआ होगा, जब मैं बैंक में डिपॉजिट कर चुका हूँ या मेरे पास है तभी डिसऑनर हो गया, बैंक में जब हमने डिपॉजिट करा। अब पता नहीं आपको याद है कि नहीं करेक्ट एंट्री, मैं आपको बता देता हूँ। जब चेक डिसऑनर हो जाता है तो आपका जो बैंक में आपने अकाउंटिंग के दौरान जब आपने डिपॉजिट किया था तो बैंक को आपने डेबिट किया था, तो चेक डिसऑनर पे आप क्या करते हैं, क्रेडिट कर देते हैं। बैंक को आपको कर, कम करना होता है तो टू बैंक लिखते हैं आप, और जिसका चेक कैंसिल हुआ है उससे आप पैसे मांगने का हक रखते हैं, तो वो बंदा आपके लिए वापस से एसेट्स बन जाता है Farid. तो एंट्री है बेटा Farid debit to bank, ये करेक्ट एंट्री है डिसऑनर होने की। भूल गए थे ना, बोलो हाँ, कोई बात नहीं। Farid debit to bank, ये है जी 1280 का। अब बच्चे हमें क्या करना है, रॉन्ग के बारे में समझना है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, जैसा क्वेश्चन कहेगा वैसे करें। करेक्ट का तो हमें अपनी नॉलेज यूज करनी होती है, रॉन्ग में क्वेश्चन की सुननी है। Has been posted to the debit of sales return account, ध्यान से सुनना क्या बोल रहे हैं। हैज बीन पोस्टेड, हमने पोस्ट कर दिया डेबिट में, किसके डेबिट में, इसका मतलब इसने Sales Return Account एक तरीके से डेबिट लिख दिया। किसको डेबिट में लिख दिया, तो आप भी कर सकते हो ये रॉन्ग, कर दो जो क्वेश्चन कह रहा है वैसा करो तो जरा।
करो बेटा, रॉन्ग करो। तो सर सेल्स रिटर्न को डेबिट करना पड़ेगा, बिल्कुल करना पड़ेगा, सेल्स रिटर्न डेबिट। और बाकी चीज़ें सर, बेटा बाकी चीज़ें बिल्कुल वैसे ही लिख दो जैसे क्वेश्चन में करेक्ट में होना चाहिए था। ये ये है जी, बताइए समझ में आया आपको ये?
Yes sir.
अभी ये आपने रॉन्ग कर लिया, अभी मैच कर सकते हो क्या डेबिट को डेबिट से और क्रेडिट को? चलो जी पहले डेबिट को डेबिट से मैच करो और मुझे बताओ इसको, पहले कर लो आप। डेबिट को डेबिट से मैच किया तो यहाँ पे सेल्स रिटर्न जो है वो एरर है, ये गलत है, इसे अपने को हटाना है यहाँ से। और सेल्स रिटर्न को हटाने के लिए हमें क्या करना पड़ रहा है बच्चे, सेल्स को हटाने के लिए सेल्स को क्रेडिट करना पड़ेगा।
Farid account.
सेल्स रिटर्न को हम लोग क्रेडिट करेंगे और ये वैल्यू है जी 1280। और सेल्स को हमने हटाया इसलिए क्योंकि इसकी जगह होना क्या चाहिए था, तो Farid को हम डेबिट कर दे रहे हैं, यहाँ लिखेंगे जी 1280। अब हम मैच करेंगे क्रेडिट को क्रेडिट से, ये कभी मत भूला करो, क्रेडिट को क्रेडिट से मैच करो, क्या सेम है ये दोनों है तो जी हमारा काम इतने में चल जाएगा।
Yes sir.
अब इतना क्वेश्चन करने बाद हमें ये समझना है कि सर रेक्टिफिकेशन जब कर रहे हैं तो क्या लिखे नरेशन। मैंने आपको बोला था बीइंग एरर रेक्टिफाइड करके आप ऐसे लिख सकते हो, और ज़्यादा कुछ नहीं समझ में आए तो पूरा क्वेश्चन लिखना पड़ता है, ठीक है। जो रॉन्ग था ना वो लिख के आगे लिख दो नाउ रेक्टिफाइड, ठीक है, मैं आपको सिखाऊंगा। ये समझ में आया आपको? कोई दिक्कत तो नहीं? छापो ज़रा।
Yes sir.
अच्छा।